Hi friends, मेरा नाम हबीब है, आप देख रहे हैं टेक्नो हैब यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे एक blind और visually challenged पर्सन को कैसे एजुकेट किया जाता है, उनको एजुकेट करने के लिए क्या-क्या ज़रूरतें होती हैं, वो सब आज की इस वीडियो में मैं आप सबको समझाऊंगा। पहले हम जान लेते हैं एजुकेशन के बेसिक्स। बेसिक्स के लिए हमें Braille सीखनी पड़ेगी। Braille क्या चीज़ है? Braille एक ऐसे डॉट्स क्रिएट किए जाते हैं पेपर पर, उन डॉट्स की मदद से blind और visually challenged पर्सन पढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप ये वीडियो देख सकते
तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है Braille की स्लेट। इस पे टोटली जो कुछ भी हमारा काम होता है वो होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक स्टेलस है जिसकी मदद से लिखा करते हैं। इस पे एक निडल है, देख सकते हैं आप। इसको हमें डॉट्स क्रिएट करने के लिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से पकड़ के इसे यहाँ पे ये जो कुछ भी सेल्स है ना, इस सेल्स के अंदर हमें प्रेस करना होता है। हर सेल के अंदर सिक्स डॉट्स क्रिएट करने के लिए सिक्स सेल्स होते हैं। यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव कुछ इस तरीके से बहुत बारीक काम होता है, ये लिखा जाता है। एक एक जो कुछ भी लेटर होता है उस लेटर के लिए कई डॉट्स दे दिए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए one A, one two B, one four C और वन फोर फाइव डी, इस तरीके से जेड तक जाता है। ये सिक्स डॉट जेड तक हम क्रिएट करते हैं जितने भी अल्फ़ाबेट्स है।
हैं। Braille के डॉट्स कुछ इस तरीके के होते हैं। यहाँ पे ये डॉट्स मैंने क्रिएट किए हैं, आपको यहाँ पे कुछ और इमेजेस भी ऐड कर दूंगा मैं गूगल से, आप देख लीजिए ये इमेजेस।
तो ये थी Braille के बारे में बात। अब हम जान लेते हैं अगर आपको मैथ्स करना है, मैथ्स mathematical problems को सॉल्व करना है, तब आप कैसे करते हैं। अब हम जान लेते हैं मैथ्स के लिए भी एक अलग से फ्रेम होता है जिस पे ब्लाइंड्स करते हैं मैथ्स।
तो ये देख सकते हैं आप, ये है एक फ्रेम, यहाँ पे टोटली मैथ्स की जाती है। यहाँ पे ये इस फ्रेम पे छोटे-छोटे होल्स होते हैं, इन होल्स के अंदर कुछ इस तरीके के टाइप्स को लगाया जाता है। इस टाइप्स को देख सकते हैं आप, यहाँ पे एक साइड दो डॉट्स होते हैं, दूसरे साइड कुछ इस तरीके का होता है। ये, ये टोटली लेड के बने होते हैं और फोर कॉर्नर्स होते हैं। यह देख सकते हैं आप, होल्स में यहाँ पे लगाया जाता है। ये वाला देखिए आप, अब मैं आपको अलजेब्रा का टाइप बता रहा हूँ। ये अलजेब्रा के लिए यूज़ किया जाता है। ये यहाँ पे आप देखिए दो साइड होते हैं, इसको भी दो साइड अलग-अलग शेप्स होते हैं, ब्रैकेट्स के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पे मैंने ये देखिए आपको लिख दिया है मैंने कुछ इस तरीके के ज़ीरो वन टू थ्री।
तो ये था मैथ्स के बारे में। अब हम जानते हैं एडवांस मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ की मदद से कैसे ब्लाइंड्स पढ़ाई कर सकते हैं। तो मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ में स्कैनिंग और रीडिंग का सोल्यूशन होता है। स्कैनिंग रीडिंग softwares के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, वो वीडियो को अब मैं प्ले करूँगा, आप उसे देख लीजिए।
Open book Caesar 1 column 2.
यहाँ पर ओपन बुक में एक डॉक्यूमेंट ओपन रखा है मैंने पहले से। ये ओपन बुक सॉफ्टवेयर ओपन होने के लिए थोड़ा टाइम लेता है दोस्तों, अगर आपके पास रैम कम है तो। मेरे device में कम है उसीलिए ये टाइम लेता है। मैं N V D A screen reader run हो रहा है, उसे बंद कर दूंगा वरना समझ में नहीं आएगा आपको।
Desktop list Caesar 1 S. NVDA exit X exit.
एक सेकंड,
Open Book 9.0.
आप देख सकते हैं ये आप आवाज़ आपको JAWS की आवाज़ की तरह ही मिल जाएगी। अब हम ये टोटली एक स्पीच है, इसे हम सुनते हैं स्पीच या कुछ भी मुझे एक टेक्स्ट का इसमें मिल चुका था ओपन बुक में बाय डिफ़ॉल्ट, वो पढ़ के हम सुनते हैं।
With their bone, Julius ha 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 book document. Friends, Romans, countrymen, lend me your ears. I come to bury Caesar, not to praise him. The with their bones, Caesar answer Caesar's funeral. He was my friend whose ransom did the sterner stuff.
मैं जैसे ही डाउन डाउन एरो कर रहा हूँ ये नेक्स्ट लाइन पढ़ रहा है और अप एरो करूँगा तो ऊपर की लाइन पड़ेगा ये।
Whose ransom did the sterner stuff. Whose ransom did.
तो ये नॉर्मल से आप जैसे वर्ड डॉक्यूमेंट में अगर कुछ भी वर्ड का डॉक्यूमेंट है तो आप कैसे पढ़ते हैं, उसी तरह आप इसमें आसानी से किसी भी बुक को स्कैन करके पढ़ सकते हैं दोस्तों।
उसके बाद में हम, हम जान लेते हैं ब्लाइंड्स और visually challenged पर्सन्स के लिए क्या कोर्सेस है। कोर्सेस की बात की गई तो आप एम एस ऑफिस और कई तरीके के कोर्सेस होते हैं, जैसे कि रिसेप्शन कोर्सेस होते हैं। ये सब कोर्सेस की मदद से आप अच्छे से एक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। मैं होप करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना। किसी और वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए गुड बाय।